दिल्ली में करोना के केसिज लगातार कम हो रहे हैं और ये सब दिल्ली के अपने दो करोड़ लोगों की मेहनत का नतीजा है कि हम लोगों ने एक महीने के अंदर दिल्ली में इस दूसरी वेव को है दिल्ली के लोगों ने मिलके, पिछले 24 घंटे में लगबग देड़ प्रतीशत संक्रमंदर आया है और लगबग 1100 के करीब केस आया है, और धीरे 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 रोज केस कम हो रहे हैं, संक्रमंदर भी कम हो रही है, अस्पतालों के अंदर अब बेड मिलने में किसी तरह की हो गए है, ऑक्सिजन बेड भी काफी खाली हो गए है, जितने हम लोगों ने ये केंदर खोले थे, कोविड सेंटर खोले थे, उसमें भी बेड काफी अविलेबल है, तो ये समय है अब धीरे धीरे अनलॉकिंग करने का, कहीं ऐसा नहों कि लोग करोना से तो बच जाएं, ल कंट्रोल करना है, और एक तरफ आर्थिक गतिविधियों को, एकनॉमिक अक्टिविटीज को भी साथ साथ कोशिश करनी है, जहां जहां जितना बंसे के उतना अलाउड किया जाए, तो सोमवार को सुबा, पांच बजे तक ये वाला लॉकडाउन है, आज LG साब की अध्यक् हुई, डेली डिजास्टर मैनेजमेंट अथारिटी के और उसमें कुछ निरने लिए गए हैं लॉकडाउन खोलने के लिए, तो सबसे पहली चीज तो ये कि अब धीरे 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 लॉकडाउन खोलने की प्रक्रिया चालू कर रहे हैं, बड़ी महनत से, बड़ी मु जो अभी तक अपने को फाइदा हुआ पिछले एक महिने के लॉकडाउन का ऐसा ना हो कि अगर एकदम से खोल देंगे तो उसका नुकसान हो जाए, तो इसलिए सब का ये मानना है, एक्सपर्ट का कि इसको धीरे धीरे खोला जाए, खोलने में सबसे पहले अपने को उन लो पास के और राज्यों से दिल्ली आते हैं, आजीवी का कमाने के लिए, दिहाडे के उपर काम करते हैं और बहुत ही मुश्किल परिस्थितियों के अंदर जीते हैं, ऐसे मजदूर सबसे ज़्यादा अपने को construction activities में और फैक्टरियों में काम करने वाले मिलते हैं, तो आज इन दो चीजों को, मीटिंग में ये तै किया गया कि इन दो गतिविधियों को, सोमवार को सुबह से खोला जाएगा, जब पांच विजे येवला lockdown खतम होगा, तो अगले एक हफते के लिए इन दो गतिविधियों को खोला जा रहा है, construction activities को और factories को, इन दो गतिविधियों क वहाँ पर बरतनी है, अब हफता दर हफता हम जनता के सुझावों के अधार के उपर और experts की opinion के अधार पर इसी तरह से धीरे धीरे lockdown खोलने के प्रक्रिया जारी रखेंगे, बशर्ते करोना फिर से बढ़ने ना लगे, अगर बीच में ऐसा लगता है कि करोना बढ़ने लग गया, तो फिर हमें activities खोलने की प्रक्रिया को भी रोकना पड़ेगा, तो मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि करोना से संबंदित जो भी एहतियात है, उसको जरूर बढ़ते हैं, दोनों चीजों के लिए, एक तो अपनी सुरक्षा के लिए, अपने परिवार की सुर और economic activities लोगडाउन खुलना चालू होगा, अगर करोना फिर से बढ़ने लग गया, हमारे पस कोई चारा नहीं बचेगा फिर से लोगडाउन लगाने के लिए, हम नहीं चाहते लोगडाउन लगाना, हम लोगडाउन के पक्ष में बिलकुल नहीं है, और आप भी नहीं चाह यह समय बहुत ही नाजुक समय है, हम सब को बड़ी जिम्मेदारी के साथ आचरन करना है, ताकि हम सब मिलके अपनी दिल्ली को बचा सकें, अपनी देश को बचा सकें, नमश्राइब